हाय और स्वागत है, मैं फैसल हूँ और इस वीडियो में हम अब बताने जा रहे हैं कि Adobe Photoshop का उपयोग करके कैसे एक छवि को पैनटोन या स्पॉट कलर में परिवर्तित किया जा सकता है। सच्ची, इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने YouTube, Google और इंटरनेट पर बहुत ढूंढा, लेकिन मुझे कोई भी नहीं मिला जो सही तरीके से यह समझा सके कि कैसे आप CMYK या RGB से किसी भी पैनटोन रंग में छवि को परिवर्तित करें और फिर उसे मुद्रण के लिए तैयार करें, चाहे वो किसी पत्रिका, पुस्तक, समाचार पत्र या किसी भी प्रकार की मुद्रण पर हो। अच्छा, अब चलो साथ साथ देखते हैं कि कैसे हम छवि को किसी विशेष पैनटोन रंग में परिवर्तित करें और अपने डिज़ाइन में उपयोग करने के लिए जो कोई भी पैनटोन नंबर आपके पास है या जो आपने उपयोग करना चाहा तथा उसे। ठीक है, पहले हम छवि के छवि मेन्यू में जाते हैं, फिर हम मोड सब मेनू पर जाते हैं। यहाँ आपके पास यह हो सकता है, यह या तो आरजीबी हो सकता है या CMYK या लैब कलर, लेकिन हम इसे ग्रे स्केल में बदल देंगे। ठीक है, हमने इसे ग्रे स्केल में परिवर्तित कर दिया है। मूल तरीका यह है कि सिर्फ एक रंग की छवि हो और उसे मुद्रण के लिए भेज दो और प्रिंटर से कहो कि आप इस विशेष रंग को छापना चाहते हैं। ज़रूर, क्लाइंट छवि को छापने और प्रकाशित करने से पहले नहीं देखेगा, इसलिए ताकि हम अपने कंप्यूटर पर उसी पैनटोन कलर को देख सकें, या तो आपके डिज़ाइन में या आपके सॉफ्टवेयर में, हम एक और अधिक उन्नत तरीका उपयोग करेंगे। इसे ग्रे स्केल में परिवर्तित करने के बाद हम फिर से छवि मोड में जाएंगे और इस बार हम ड्यूओटोन चुनेंगे। अब ड्यूओटोन विकल्पों की विंडो खुल गई है और आपके पास यहाँ सिर्फ एक ही विकल्प है, जो है आपको चाहिए जिस पैनटोन रंग का चयन करना। आप इस रंग को चुन सकते हैं या इस रंग को, और यदि आपके पास कोई विशेष रंग है तो आप इसे यहाँ ढूंढ सकते हैं, आपके द्वारा मुद्रण के लिए उपयुक्त या अपने इच्छित रंग के अनुसार। ठीक है, आइए इस रंग का चयन करते हैं। ठीक है, हमने इस रंग का चयन किया है जिसका नंबर 270820C है, जो कि मुद्रण रंगों से एक सॉलिड कोटेड रंग है। फिर हम ठीक ठाक क्लिक करते हैं। अब चैनल पैनल पर आप देख सकते हैं कि आपने जो पैनटोन रंग चुना है उसका नाम। मैं कैसे सुनिश्चित कर सकता हूं कि मेरी विधि 100% सही है? बहुत ही साधारण छवि या डिज़ाइन को एडोबी इलस्ट्रेटर में ले जाएं और उसे विभाजन पूर्वावलोकन का उपयोग करके जांचें। मैंने अपने चैनल पर पहले ही विभाजन पूर्वावलोकन के बारे में बताया है। चलो देखते हैं कि मैंने चुने गए रंग का मुद्रण कैसा दिखेगा। छवि को टेस्ट वन के रूप में सेव करें।
फिर इलस्ट्रेटर में जाएँ और छवि को आयात करने के लिए प्लेस कमांड का उपयोग करें। यहाँ प्लेस कमांड का उपयोग करते हुए और टेस्ट वन की पहचान करते हुए आदर्शत फ़ोटोशॉप और इलस्ट्रेटर के बीच एक संबंध हो ताकि फ़ोटोशॉप में किए गए किसी भी परिवर्तन सीधे इलस्ट्रेटर में दर्शाए जाएँ। इलस्ट्रेटर में स्थानित होने पर हम देख सकते हैं कि छवि अब पैनटोन रंग में है और हम उपयोग किए गए पैनटोन रंग की पुष्टि कर सकते हैं। इसे आगे जांचने के लिए विभाजन पूर्वावलोकन विंडो में जाएँ। विंडो में विभाजन पूर्वावलोकन, यहाँ आप चुने गए पैनटोन रंग में छवि को देख सकते हैं और कोई अन्य रंग उपस्थित नहीं है। और यहाँ से इंशाअल्लाह जब आप अपनी छवि को मुद्रण के लिए भेजेंगे या इसे किसी पुस्तक, पत्रिका, ब्रोशर या पैम्फलेट में शामिल करेंगे तो यह वही पैनटोन रंग दिखाएगा जिसे आपने मूल रूप से अपने पाठ, डिज़ाइन या अपने डिज़ाइन के किसी भी पहलू के लिए उपयोग किया था। यह कल की समझाने वाली हमारी व्याख्या थी कि कैसे हम एक छवि को चार रंगों से एक एकल पैनटोन या स्पॉट कलर में परिवर्तित करते हैं। अगर किसी के पास कोई सवाल है तो कृपया नीचे टिप्पणियां लिखें और इंशाअल्लाह मैं उत्तर दूंगा।